हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Last EXAM के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जो आप आपने Physical दिया था Delhi police driver के लिए, उसमें आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि टोटल क्वालिफाई candidate कितने हैं जो आपके Physical में जिन्होंने क्वालिफाई करा है। टोटल पंद्रह हज़ार अट्ठाईस candidate हैं जिन्होंने Physical qualify करा है। और ये जो सारे बच्चे हैं जिन्होंने भी Physical qualify करा है, वो सारे ट्रेड के लिए अब ट्रेड देने जाएँगे। और ट्रेड के लिए अभी तक देखो, आरटीआई के माध्यम से भी मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। इस दूसरे क्वेश्चन में पूछा गया है कि ट्रेड की जो संभावित डेट है वो कितनी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कोई भी डेट अभी तक फिक्स नहीं की गई है, लेकिन जो मुझे अंदर से न्यूज़ पता लगी है कि जो आपके ट्रेड हैं वो अब 23 सितंबर से स्टार्ट होंगे, 23 सितंबर से स्टार्ट होंगे। ये ऑफिशियल नहीं है, लेकिन जो मेरे को जानकारी अंदर से पता लगी है वो सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। कई लोग आपको बताएँगे कि जून में होगा, जुलाई में होगा, हाँ हो सकता है, लेकिन ये डेट जो 23 सितंबर है ये मुझे अंदर से पता लगी है, जो हमारे जानकार हैं इसके माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ कि जो ट्रेड हैं आपके 23 सितंबर यानी कि आज से पूरे पूरे 4 मंथ आपके पास में है। अगर उससे पहले होते हैं, जैसे जून में होते हैं या जुलाई में होते हैं, तो उसकी न्यूज़ आपको पता है अब मई है वो लगभग ख़त्म हो चुका है, तो आपको 10 से 12 दिन के अंदर अंदर पता लग जाएगा। अगर 5-7 दिन में भी नहीं पता लगता है तो आप मान के चलो कि 23 सितंबर वाली जो डेट है वो बिल्कुल फिक्स है और आपके जी ट्वेंटी सम्मेलन के बाद ही आपका ट्रेड है वो स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये ऑफिशियल नहीं है, ना कहीं पे कोई प्रूफ है, सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ कि 23 सितंबर से आपके जो, अ, ट्रेड हैं वो स्टार्ट हो सकते हैं, जो मुझे अंदर से पता लगा है। बाकी जो आपके Physical कितने बच्चे क्वालिफाई हुए हैं वो आप लोग देख सकते हैं। टोटल पंद्रह हज़ार अट्ठाईस candidate हैं जिन्होंने Physical qualify करा है। अभी कैटेगरी वाइज ये जो डाटा है वो प्रोवाइड नहीं किया गया है, लेकिन जैसे ही कैटेगरी वाइज डाटा मिलता है मैं आपको सबसे पहले इन्फॉर्म, अ, कर दूँगा, ठीक है। तो बने रहिए। जो लोग जिनके ब-, जिनके भी अच्छे मार्क्स वगैरह हैं वो अपने ट्रेड की तैयारी करते रहो और बढ़िया से अगले वाले एग्ज़ाम को भी साथ लेके चलो। जो लोग कांस्टेबल के लिए तैयारी कर रहे हैं वो कांस्टेबल की तैयारी करते रहो, और जिनको लगता है कि मेरी कांस्टेबल में एज निकल चुकी है उनके लिए मैं बता सकता हूँ कि तीन, दो या तीन साल का मौका आपको डेफिनेटली मिलेगा, तो आप लोग अपने एग्ज़ाम की तैयारी करते रहो, ठीक है। और ये जो मैंने अभी बताया कि 23 सितंबर से आपके ट्रेड होंगे, भाई ये जो न्यूज़ है मुझे अंदर से पता लगी है, लेकिन ये मत सोचना कि ये बिल्कुल फिक्स है। अगर इसमें कोई भी चेंजमेंट होता है तो आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, और आपको पता है मैं कभी भी फेक न्यूज़ नहीं फैलाता हूँ, ठीक है। जो चीज़ें रियल हैं, जो चीज़ें, पता लगती हैं वो ही मैं आपको बता रहा हूँ। अब ये डेट भी मेरे को काफ़ी दिन से पता है, लेकिन इसलिए मैंने आपको नहीं बताया कि आप लोग डीमोटिवेट नहीं हो जाओ इसी वजह से। तो लेकिन आप लोग अगर इसमें पहले जून में होता है या जुलाई में होता है, अगस्त में होता है, तो वो सारी चीज़ें भी मैं आपको टाइम से पहले इन्फॉर्म कर दूंगा। तो आप अपनी तैयारी करते रहिए, साथ में किसी दूसरे एग्ज़ाम को साथ लेकर चलो, क्योंकि Delhi police driver के चक्कर में बच्चे आगे कांस्टेबल के लिए या फिर अदर एग्ज़ाम की भी तैयारी नहीं कर रहे हैं। तो आपसे आ, मैं तो इतना ही कह सकता हूँ कि आप अपने अगले एग्ज़ाम की तैयारी भी साथ में लेकर चलो और साथ में अपना जो ट्रेड है उसको भी धीरे धीरे सीखते चलो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी आपको बता देंगे। जो लोग कांस्टेबल के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ कि आप हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है चौरानवे इकसठ इक्कीस चौंसठ चौरासी, इस पर अपना नाम और कांस्टेबल लिख के मैसेज कर सकते हो, आपको कांस्टेबल के ग्रुप में जोड़ लिया जाएगा। और जल्दी ही एक वीडियो जो एज रिलैक्सेशन है उसके बारे में भी बनाएंगे और बच्चों को इकट्ठा करते हैं ताकि वो लोग अपने लिए भी कुछ कर सकें, ठीक है। और साथ में जो लोग न्यू बैच में आना चाहते हैं, एक जून से न्यू बैच स्टार्ट है कांस्टेबल के लिए, आप उसमें आके अपनी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। तेईस सितंबर याद रखना, अगर डेट में चेंज होता है तो मैं आपको सबसे पहले इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी पंद्रह हज़ार अट्ठाईस कैंडिडेट आपके Physical में पास हुए हैं, सारे कैंडिडेट ट्रेड देने के लिए जाएंगे। अब कोई लिस्ट वगैरह नहीं आएगी क्योंकि सब कैंडिडेट को पता है कि कौन-कौन पास हुआ है। तो सारी चीज़ें हैं वो आपको समय से पहले मिल जाएंगी, इस चीज़ का आप बिल्कुल भी बेफिक्र रहिए। और इस वीडियो में इतना ही। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।